नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में जिसका नाम है civilplusIT techno. दोस्तों, इस video में हम आज डिस्कस करेंगे AutoCAD के कुछ commands का, जिस command से आप इजीली कोई भी Drawing बना सकते हैं, जिसमें आप डायमेंशन कैसे ऐड करेंगे, आपको कैसे ही स्ट्रक्चर बनाना है, वो दोस्तों मैं आपको सब चीज़ें दिखाऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम सबसे पहले command जो यूज़ करेंगे वो command हमारे पास है एल command. हमें सिंपली एल प्रेस करना है और उसके बाद हमें एंटर करना है। एंटर करने के बाद दोस्तों आपको याद रखना है कि आपको कोई भी इनिशियल पॉइंट सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे क्लिक कर लिया है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको जितना भी डायमेंशन लेना है, चाहे आपको इस साइड लेना है या फिर इस आपको इस साइड लेना है, तो वो आपको ध्यान रखना है। दोस्तों ये जो लाइन सिर्फ हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली मूव कर रही है, इसका रीज़न सिर्फ ये है कि क्योंकि यहाँ पे मैंने ऑर्थो जो command है, ऑर्थो command वो यूज़ कर रखी है। अगर मैं इसको ऑर्थो command को ऑफ कर देता हूँ तो यहाँ से क्या होगा, ये किसी भी एंगल में मूव कर सकती है। तो दोस्तों हम मोस्टली कोई भी आर्किटेक्चर या इंजीनियर जो भी होता है वो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन में ही स्ट्रक्चर बनाता है, इसलिए मोस्टली ये ऑर्थो हमेशा ऑन होता है। उससे क्या फ़ायदा होगा कि आप सिर्फ वर्टिकली और ये जो कर्सर है वो वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली ही मूव करेगा, उसके अलावा मूव नहीं करेगा। तो दोस्तों हमें आप जैसे कुछ भी डिस्टेंस चाहिए, यहाँ पे जस्ट सपोज़ के लिए मुझे एक रूम बनाना है, जो रूम मैं बना रहा हूँ दस बाय पंद्रह का, तो यहाँ से मैं दस फीट एंटर करता हूँ, उसके बाद ये हमारा दस फीट पिक कर लेगा। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ से ऊपर को पंद्रह फीट एंटर करना है, जिसे पंद्रह फीट मूव करेगा आपको फिर से दस फीट में मूव कर देना है। और ये लास्ट में आप इसको ऐसे भी जोड़ सकते हैं, और इसके अलावा अगर आप इसको पंद्रह फीट एंटर करते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। तो इससे आपका ये स्ट्रक्चर बन जाएगा। देखिए ये कमरा हमारा बन चुका है। ठीक है दोस्तों, तो इस कमरे के लिए आपको क्या करना है, वॉल्स भी चाहिए। मोस्टली हम वॉल्स के नौ इंच की यूज़ करते हैं, जो आउटर वॉल्स होती है हमारी वो नौ इंच की होती है। तो उसके लिए दोस्तों हम command यूज़ करेंगे offset. Offset के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सिर्फ ओ एफ लिखना है और वो वहाँ पे पूरा टाइटल लिखा जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली स्पेस दबा देनी है या फिर एंटर करना है। उसके बाद में दोस्तों आपको कितने इंच की वॉल चाहिए, तो आपको जैसे मुझे नौ इंच की वॉल चाहिए तो मैं यहाँ पे दोस्तों ध्यान रखना, यहाँ पर आपको नौ इंच की लिख के एंटर मारना है। उसके बाद ही जब ये बॉक्स की तरह कर्सर हमारा हो जाएगा उसके बाद ही काम शुरू करेगा। और आपको जिस तरफ offset चाहिए, आपको अंदर की तरफ चाहिए तो आपको अंदर कर्सर लेके जाना पड़ेगा। अगर आपको बाहर की तरफ चाहिए तो आप बाहर कर्सर ले जाते ले जा सकते हैं, जिससे बाहर की तरफ offset आएगा। तो दोस्तों मैं इसको अंदर ले जा रहा हूँ और यहाँ से ये ईज़िली आप offset इसको लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे offset command का यूज़ इस काम के लिए होता है कि आप कितना offset देना चाहते हैं, आप वॉल कितना बनाना चाहते हैं, आप जितना चाहे offset आप दे सकते हैं। मैं नौ इंच का दिया था, आप एक फीट भी दे सकते हैं, दस, दस फीट भी दे सकते हैं। तो दोस्तों ये का यूज़ था offset command का। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे बेसिकली एक कीज़ यूज़ करने जा रहे हैं, इसका नाम है trim. trim के लिए आपको टी आर प्रेस करना है और इसको डबल एंटर करना है। दोस्तों trim command तभी यूज़ होगी जब आप इसको डबल क्लिक करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो trim के लिए क्या होता है, जो भी अनवांटेड लाइंस होती हैं वो हम वहाँ से इजीली रिमूव कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आपको ये मैं करके दिखा रहा हूँ, मैंने जो भी अनवांटेड जो लाइंस हैं वो यहाँ से डिलीट कर दिए, तो ये हमारा प्रॉपर एक बॉक्स बन गया है या एक ये रूम बन चुका है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम यूज़ करते हैं extend command. Extend command use होती है दोस्तों किसी भी लाइन को पूरा करने के लिए, या फिर आपके कुछ छूट गया है जो पूरा नहीं हुआ उसको आप किसी नई लाइन command से आप पूरा नहीं करना चाहते हो तो आप इसको extend command से यूज़ कर सकते हो। दोस्तों extend command use करने के लिए आपको फिर से extend ई एक्स लिख कर डबल एक्स करना है, उसके बाद ही ये काम करेगी। देखिए दोस्तों, ये extend command से हम किसी भी हाफ लाइन को या जो हमारी लाइन पूरी नहीं हुई है उसको हम इसीलिए बड़ा कर सकते हैं। देखिए दोस्तों इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, extend command का हम यूज़ इसलिए करते हैं क्योंकि हमारी कुछ भी छूट जाता है। सपोज़ करिए ये जो लाइन हमारी ये यहाँ तक ही है और हमें ये पूरी करनी है, इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, हम बेसिकली यूज़ करते हैं लाइन, लाइन command. जब लाइन command को हम यहाँ से यहाँ तक यूज़ करेंगे दोस्तों और इसे इसके करेंगे, जब हम इसे सेलेक्ट करेंगे तो ये हमारे पास इतना पोर्शन सेलेक्ट होगा। इसका मतलब ये है कि ये लाइन हमारी सिर्फ इतनी है और जब हम इसे डिलीट करेंगे तो ये यहाँ से डिलीट हो जाएगा। लेकिन जब हम extend command use करते हैं दोस्तों तो ये जो लाइन होती है वो पूरी हो जाएगी और जब हम इसको सेलेक्ट करेंगे तो ये पूरी लाइन सेलेक्ट होगी, ये उतना पोर्शन सेलेक्ट नहीं होगा जितना हमने लाइन command लेके यूज़ किया था। तो दोस्तों ये फुल एक लाइन बन जाती है जो कितनी भी छोटी हो, चाहे ये आपकी जो लाइन है ये अगर इतनी छोटी भी होगी और आप यहाँ पे extend command use करेंगे जिससे कि आप इसको पूरा कर लेंगे और उसके बाद जब आप इसको सिलेक्ट करेंगे तो ये एक, एक ही लाइन काउंट होगी। ठीक है दोस्तों, extend command के बाद हम यूज़ करेंगे यहाँ पे move command. Move के लिए आपको सिंपली एम प्रेस करना है और एंटर करना है। उसके बाद आपको सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको फिर से एक बार एंटर करना है। एंटर करने के बाद में आपने जिस भी पोर्शन से सब्जेक्ट को या ऑब्जेक्ट को मूव कराना है वो आपने सेलेक्ट करना है और वहाँ से उसको मूव कराना है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल नहीं मूव कराना तो आपके लिए ऑर्थो को आपको यहाँ से ऑफ करना पड़ेगा, जिससे आप इसे किसी भी डायरेक्शन में मूव करा सकते हैं। जैसे कि मैं इसको यहाँ पे 45 डिग्री में मूव करा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम यूज़ करेंगे यहाँ पे copy command. Copy के लिए आप दो तरीके से copy कर सकते हैं, या तो आप इसको पहले से सिलेक्ट कर लें और उसके बाद यहाँ पे सी ओ प्रेस करें और एंटर कर दें। उसके बाद आप जिस भी पोर्शन से copy करना चाहते हैं आप वहाँ से इसको सिलेक्ट करिए और इसको मूव करिए और उसका क्लिक करिए सिंगली। सिंगल क्लिक पे आपके ये कॉपीज़ होती जाएंगी। ठीक है दोस्तों, ये दूसरा तरीका है copy करने का। आप यहाँ पे सी ओ command सी ओ लिख कर copy करिए, उसके बाद आपको ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद फिर आपको एंटर करना पड़ेगा और फिर जिस भी पोर्शन से आप सिलेक्ट करना चाहते हैं उस हिसाब से सिलेक्ट करके आप उसको किसी भी और ऑब्जेक्ट के ऊपर प्रेस कर सकते हैं, जिससे वो वहाँ पे copy हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से आप इसको आसानी से प्रेस कर सकते हैं। ये होगी copy command दोस्तों। ठीक है, इसके बाद यूज़ करेंगे हम rotate command. पहले मैं इसको थोड़ा सा मूव कर देता हूँ यहाँ पे। ये दोस्तों मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा मूव करता हूँ ताकि जब हम रोटेट करें तो हमें कोई परेशानी ना हो। रोटेट के लिए दोस्तों आप दो तरीके से रोटेट कर सकते हैं, या फिर आपको इसको पहले से सिलेक्ट करना पड़ेगा। जब आप सब्जेक्ट को पहले से सिलेक्ट कर लें उसका तो ओ आर ओ आपको प्रेस करना है, उसके बाद एंटर मारना है और जिस एंगल से आपको इसको रोटेट करना है आप वो एंगल से उसको सिलेक्ट करिए और उसके बाद उसको रोटेट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, दूसरा तरीका है आपको आर ओ लिखना है, उसके बाद आपको ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है और फिर आपको एंटर करना है और जिस भी एंगल से आप इसको रोटेट करना चाहते हैं वो एंगल सेलेक्ट करिए और उसके बाद आपको इसको रोटेट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे एक तरीका और है रोटेट करने का, आप उसको rotate command लिख कर एंगल सेलेक्ट करके आप यहाँ पे 90 डिग्री या 180 डिग्री एंगल लिख के एंटर भी कर सकते हैं, जिससे वो उसी एंगल पे रोटेट हो जाएगा। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। होपफुली आपको ये कमांडें सब समझ में आ गई होंगी जो मैंने सिखाई है यहाँ पे। दोस्तों मैं अपना नेक्स्ट वीडियो लेके आने वाला हूँ जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि आप AutoCAD से कैसे प्रिंट कर सकते हैं और कैसे प्रिंट आउट ले सकते हैं। उसके अलावा मैं आपको दिखाऊंगा क्या नीचे टास्क बार में आप जो command दी हुई है उनके क्या यूज़ है, उनको कैसे यूज़ करते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, धन्यवाद। लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों।